धन्यवाद सबको नमस्कार एजुकेशन से सम्मंदित कुछ निर्णे लिए गए हैं उसमें सबसे पहला तो यह है कि नरसरी से आख्मी तक के जो बच्चे हैं खास वर से छटी साथी आख्मी के बच्चे या उससे पहली क्लासिस के भी जो एक्जाम हो रहे थे और दिल्ली में कुछ हिस्सों में तो राइट्स की वज़े से और लेकिन उसके बाद कोरोना की वज़े से वो एक्जाम पोश्ट पॉंड होते चले गए और फिर कैंसल करने पड़े तो निर्णा ही लिया गया है कि आठ्वी तक के सभी बच्चे राइक टो एजकेशन के तहट नो डितेंशन पॉलिसी के अनुसार अगली क्लास में प्रमोट कर दिये जाएंगे तो सारी बच्चे राइक्ट एजिकेशन के तहट अगले क्लास में प्रमोट कर दिये जाएंगे आट्वी क्लास तक के बच्चे लेकिन ये सब बच्चे नरसरी से लेके बारवी तक के बच्चे अपने घर में रहके उनके सीखने का सिल्सला बंद ना हो और अब पढ़ाई का भी समय आ गया तो पढ़ाई का समय भी हरज ना हो तो उसके लिए पैरेंट्स और टेक्नलोजी की मदद से और टीचर्स की मदद से एक पढ़ाई का खाका रहेगा इसके लिए हमने बहुत सारे कंसल्टेंट्स से डिस्कस किया एजुकेशनिस से डिस्कस किया बहुत सारे प्रावड स्कूल के प्रिंसिपल्स टीचर्स के साथ डिस्कस किया अपने स्कूल प्रिंसिपल्स टीचर्स के साथ डिस्कस किया और ये तैकिया कि नर्सरी से आठमी क्लास तक के बच्चों को जो पढ़ाने का तरीका होगा, सिखाने का तरीका होगा वो यह रहेगा कि हम उनको SMS के जरीए और IVR के जरीए, recorded phone call के जरीए उनको हर बच्चे के पैरेंट को एक रोज एक एक एक्टिविटी भीजेंगे ये एक्टिविटी बच्चे अपने पैरेंट से आपने भाई बहन की मदद से घर पे कर सकेंगे इसमें उनको सोचने के लिए, बोलने के लिए, सीखने के लिए, पढ़ने के लिए, लिखने के लिए इस तरह के activities में expert किया जाएगा उसको सिखाया जाएगा इस पूरी activity को project के रूप में अपनी notebook में भी रखेंगे और स्कूल खुलने के बाद उनके teachers उसको देखेंगे और internal assessment में उसको वेटिज दिया जाएगा इसके साथ साथ class के teachers phone से अपने students के संपर्प में रहेंगे हर एक class में, ये था आठमी तक के बच्चों के लिए इसके बाद main decision है, सबसे ज़्यादा हर्ज जो हो रहा है बार्वी class के बच्चों का हो रहा है क्योंकि उनके अगले साल, इस साल, क्योंकि जो 11 भी पास करके बार्वी में आगए उनके board के exam है तो बार्वी में जाने वाले बच्चों के लिए दिल्ली सरकार के teachers के लोरा classes शुरू की जाएंगी online classes हर रोज दो subject की classes होंगी इसके लिए बच्चों को एक platform, internet platform पर जाके register करना होगा इसका link हम सब बच्चों को SMS को दोरा भेज़ देंगे तो बार्वी class के सारे बच्चे हमारे platform पर register करेंगे और उनको हर रोज दो subject की online classes दिल्ली सरकार के स्कूलों के teachers लेंगे जो बच्चे इस register करते रहेंगे उनको सरकार के उसे data package खरीदने के लिए भी पैसे दिये जाएंगे क्योंकि गरीपरिवारों के बच्चे हैं उनके पास अगर phone भी है तो उनके पास में data package के पैसे भी होगे तो data package के पैसे भी दिये जाएंगे ये system अप्रेल के पहले हफते से बार्वी class के लिए शुरू हो जाएगा और उसके कुछ समय बाद दस्वी class के लिए भी शुरू कर दिया जाएगा पहले इसको बार्वी class के लिए शुरू करेंगे और फिर दस्वी के लिए शुरू करेंगे अगर ज़रूद पढ़ी तो TV चैनल के माध्यम से भी हर class के लिए हर class के लिए अलग अलग विश्णों के class हम सुरू करने पर तयारी कर रहे हैं जो यह बार्वी का हुआ और दस्वी का हुआ नमी class के लिए और गयार्वी class के लिए नमी class के लिए भी की से कर लिए कमारश के ना कि लाया है तो luxe है वो पास होके बारी क्लास में चले गया है तो बारी क्लास की सुरूऊ हो गई है आठ बाघी क्लास की सुरूँ कर दी है नमी के लिए हम स्यजेंट तरह कर happens और 11 क्लास के लिए अभी रिजल्ट का वेट करेंगे वैसे उमीद करते हैं और इश्वत सब बच्चों को स्वस्त रखे, सब टीचर्स को स्वस्त रखे तब तक कोरोना और लॉकडाउन सब खत्म हो जाएंगे तो रगला क्लास हो